हेलो एवरिवन आज की वीडियो में हम अरेका पाम प्लांट के बारे में बात करेंगे कि अरेका पाम के मुझाय हुए फ्लांट को हम किस तरह से ठीक करें और किन कारणों से जो है अरेका पाम का प्लांट खराब हो जाता है यह जो प्लांट आप वीडियो में देख रहे हैं ये अरेका पाम का प्लांट है और ये प्लांट काफिर मुझा गया है, इसकी पतियों भी पीली पड़ गई है और जो पतियों के टिप पैव पूरी तरह से सूख गई है, तो किस तरह से इसकी पतिये पीली पढ़ जाती है और ये प्लांट इस तरह से मुर्जा जाता है इसी के बारे में इसमें आगे डिसकस करेंगे और आगे हम बात करेंगे कि किस तरह से हमें इनकी केर करने जाए जिससे कि ये प्लांट प्रिश्चे हरा भरा और हल्दी हो जाए सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि किन कारणों सी जो है इस प्लांट की पतीय पीली पड़ जाती है और इनकी टिप भी सूखने लग जाती है और जो plant है हमारा मुरजाने लगता है सबसे पहना कारण है अगर हमने अपने plant को आउट डूर रखा हुआ है बाहा रखा हुआ है तो इसको direct sunlight में नहीं रखना रहे है अगर इसको पूरे दिन की दूक मिलती रहे गी दूख में रखा होगा तब भी plant की पतिया पीली पर जाती है और इसकी tip जोए शोकने नर जाती है और second कारण है कि इसमें over watering का अब हम इस plant में ज़्यादा पानी देते हैं तब भी plant की पतिया पीली पर जाती है ज्यादा पानी इस प्लांट को नहीं चाहिए इसको इतना पानी चाहिए कि इसके मिट्टी में मौस्चर बना रहना चाहिए ज्यादा पानी देंगे तो इस प्लांट की जड़े है और इस प्लांट सुखने नग जाएगा अगर इसको कम पाने देंगे तब भी इसकी जो पतियां है वो वोचाने लग जाएंगी और इसकी पतियों की टिप भी सुखने लग जाएंगे इसको में underwater भी नहीं करना है और over watering भी नहीं करना है और तीसरा जो कारण होता है वो होता है insect attack का जो हमारे प्लांट में छोटे-छोटे इंसेक्ट आ जाते हैं, अगर हमने उनकी तरफ ध्यान नहीं दिया तब भी प्लांट शोखने लग जाता है, जैसे ये वाला प्लांट है तो इसमें वीचे बहुँ जादे छोटे-छोटे इंसेक्ट आ गए है, ये जो छोटे-छोटे होते हैं, पतियों के उपर भी आ जाते हैं और इनकी ब्रांच के उपर भी आ जाते हैं, तो जैसे इस पति के उपर छोटे-छोटे इंसेक्ट आए हैं, तो पतियों का रश्चूस लेते हैं और पतिया इसराब हो जाती है, देखें यहां पे इस प्लांट के ब्रांच के जो निकाल को अंelnिया किनिन प्लांट के पास इस तरह से तो तैहनी होती है, इसको निकाल को प्लांट हो ऐसा नहीं प्लांटिं वो जाएगा जब भी इस तरह का इन्षेक्ट अन्ट राक्लांट के ऊपर हो थो हमें इन्षेक्टिशाइड का सुपरेड जरूर करना है इसी से जो है हमारा प्लांट फिर्श से ग्रो करेगा और इंसेक्ट भी खतम हो जाएंगे जितने भी प्लांट के पती उपर इंसेक्टे हैं उपके उपर स्प्रे जरूर करना है तो फोरे का पूरा प्लांट ही इंसेक्ट से भराफ हुआ है इंसेक्टिशाइड का सप्रे हमें पतियों के उपर भी करना है और इसकी जो मिटी है उसके उपर भी करना है अगर हमारा अरेका पाम ग्रो नहीं कर रहा है उसकी पतिये पीली पड़ रहे हैं तो उसका एक कारण ये भी होता है कि जैसे हमारा प्लांट बड़ा हो जाता है और गंबला छोटा हो जाता है और तो इसकी रूट बाउंड हो जाती है इस condition में भी plant जो है अच्छे तरह से grow नहीं करता और इसकी पतिये पिली होने लगती हैं पतियों की ठीट ठीटी सोखने लगती हैं ये भी इसका main कारण है अगर ऐसा हो गया हो तो हमें अपने plant की reporting कर देनी है उसको किसी बड़े गंबले में shift कर देना है जो भी अरिका पाम की पतिये पिली हो जाती है और पिली होने के बाद मुर्जा जाती है ऐसी पतियों को हमें trim कर देना चाहिए अपने plant के उपर नहीं रखना चाहिए किसी seizure से भी कर सकते हैं सोखी हुई पतियों प्लांट के उपर रहेगी तो प्लांट दिखने में भी अच्छा नहीं लगेगा खराब हुई पतियों को निकाल ले के बाद हमें अपने plant को ऐसी जगा पे रखना है जहां सिर्फ इसको bright light मिलती रहे तेज दूप में प्लांट रहेगा तो खराब हो जाएगा चाहे इंडोर रखिए चाहे आउट डोर रखिए लेकिन ऐसी जगा पे रखिए जहां सिर्फ इसको bright light मिले यानि कि या तो सुभा एक घंटे की रूप और शाम के एक घंटे की रूप मिलती रहे तो इस plant के लिए काफी है अब अगला काम हमें इसमें fertilizer देने का करना है तो हमें अपने अरिका पाम में ज़्यादा fertilizer देने की जरूरत नहीं होती क्योंकि जब भी हम इस plant को लगाते हैं तो इसमें पहने ही जो मिट्टी बनाई होती है वो well drain बनाने चाहिए well drain मिट्टी बनाने के लिए हमें 50% garden swell, 30% compost और 20% river sand लेनी चाहिए इस plant में तीन महिने के बाद हमें फिर से बर्मी compost add करनी है बर्मी compost में मिने तो गाय के गोबल की जो पुरानी खाद होती है नगवग एक तेट सान पुराने ओ इस plant में जरूर डालने है बर्मी compost में nitrogen की मात्रा काफी अच्छे से होती है तो इसको डालने से हमारे plant में काफी अच्छे से growth होती है और शैकिंग जो fertilizer plant में डालना है हमें ओ है Epsom salt Epsom salt भी इसकी पतियों को lush green बनाता है तो यह भी plant में जरूर डालना है और तिसरा जो fertilizer है वो है सर्षो की खले सर्षो की खली का powder हमें plant की जड़ों में डालना है इससे अरेका plant अच्छी तरह से grow करेगा fertilizer डालने के बाद हमें plant में पाली डालना है कम मात्रा में जिससे की plant की जो मिटी है इसमें नमी बनी रहे मौश्चर बना रहे जो plant के उपर इस तरह से सुखी हुई ब्रांची जो होती है उनको भी हमें कट कर देना चाहिए तो इस तरह से हमें अपने अरेका palm की care करनी चाहिए उसको bright light में रखना चाहिए मुर्जाई हुई उपतियों को plant से निकाल देना है और इसमें अगर insect attack है तो insecticide का spray करें और इसमें over watering भी नहीं करें अंडर watering भी नहीं होने चाहिए fertilizer में बर्मी कंपोस्ट जरूर एड़ करें